इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। अर्वास्टे 75 कैपसूल दो दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल दिल के दोरे और स्ट्रोक को रोकने के लिए किया जाता है। यह दवा खराब कॉलेस्ट्रॉल यानी की LDL और Triglycerides यानी की वसा किस तर को कम करती है। इसके अलावा यह रक्त के ठक्कों के गठन को भी कम करता है। पेट खराब होने से बचने के लिए अर्वास्टे 75 कैपसूल को खाने के साथ ही लेना चाहिए। आपको इसे अपने चिकित सकद्वारा निर्धारित समय सारणी के अनुसार नियमित अंतराल पर नियमित रूप से लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे याद रखने में मदद मिलेगी। उपचार की खुराक और अवधी इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज किसली किया जा रहा है। जब तक आप बहतर महसूस न करें, तब तक इसे लेना बंद न करें जब तक कि आप पूरा कोस पूरा नहीं कर लेते। जीवन शेली में बदलाव जैसे कम वसा वाला आहार, व्यायाम और धूंडपान न करना इस दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद कर सकता है। मतली, पेट में दर्द, सिर्दर्द और कब जस दवा के कुछ सामाने दुश प्रभाव हैं। यह दवा आपके रक्तसराव के जोखिम को बढ़ाती है, इसलिए शेविंग करते समय, नाखून कारते समय, नुकीली चीजों का उप्योग करते समय, या संपर्क खेलों में सनलग्न होने पर सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है, यानि की, जैसे, फुटबॉल, कुष्ट अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको त्वचा का पीलापन, मांस्पेशियों में दर्द या गहरे रंग का मूत दिखाई देता है, इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किड्नी की बीमारी है या आप ब्लीडिंग आना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइ करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद